हेलो दोस्तों, Alltrickinfo यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में google form क्या है और Form kaise banate हैं इसके बारे में बता रहा हूं। ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए Form बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है। Form की मदद से हम एक ही टाइम में अलग-अलग लोगों का डेटा रिसीव कर सकते हैं। Form का यूज़ फीडबैक लेने के लिए, ऑनलाइन सर्वे के लिए, कॉन्टैक्ट के लिए, रजिस्ट्रेशन के लिए और इवेंट रजिस्ट्रेशन के लिए किया जाता है। यदि आपको भी Form बनाने की ज़रूरत है तो आप सही वीडियो में आए हैं। आज मैं आपको Form बनाने की पूरी जानकारी देने वाला हूं। उससे पहले जानते हैं कि google form क्या है। google form एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर हम फ्री में अपना Form बना सकते हैं। google form बनाने के बाद हम अपने Form को सोशल मीडिया अकाउंट में, ईमेल में शेयर कर सकते हैं और Form का यूआरएल अपनी वेबसाइट में भी ऐड कर सकते हैं ताकि कोई भी हमारा Form में रजिस्टर या अपना रिस्पॉन्स दे सके। google form एक ईजी और सिंपल टूल है। यहाँ पर कोई भी पर्सनल और प्रोफेशनल वर्क के लिए आसानी से Form बना सकते हैं। google form में Form बनाने के लिए हमें किसी भी टाइप की कोडिंग की ज़रूरत नहीं होती है। हम यहाँ पर बिना कोडिंग नॉलेज के भी एक अच्छा Form बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और जानते हैं कि google form का यूज करके एक प्रोफेशनल Form kaise banate हैं। Form बनाने के लिए सबसे पहले हमें google form वेबसाइट ओपन करना होगा। तो चलिए हम ओपन करते हैं Google form website. Direct link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ से हम ओपन करते हैं google form वेबसाइट। अब हमारे स्क्रीन पे google form वेबसाइट ओपन हो चुकी है और यहाँ पे हमारे पास अभी कोई भी Form नहीं है क्योंकि मैंने अभी तक बनाया नहीं हूँ। तो यहाँ पे हमें एक प्लस का आइकॉन दिखाई दे रहा है जिस पे हमें अपना माउस कर्सर ले जाना है। उसके बाद दो ऑप्शन दिखाई देगा, तो हमें यहाँ पे पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करना है जिससे कि क्रिएट न्यू Form ओपन हो जाएगा, यानी कि एक न्यू Form ओपन हो जाएगा। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। अब हमारी स्क्रीन में एक न्यू Form ओपन हो चुका है। यहाँ से हम कोई भी न्यू Form अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे राइट साइड में हमें कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इन्हीं ऑप्शन का यूज करके हमें अपना Form क्रिएट करना है। यही हमारे लिए मेन ऑप्शंस हैं। तो चलिए आइए इन ऑप्शन के बारे में सबसे पहले हम कुछ जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है वह है ऐड क्वेश्चन का। इस ऑप्शन का यूज करके हम अपने Form में क्वेश्चन बॉक्स ऐड करेंगे। सेकंड ऑप्शन है इंपोर्ट क्वेश्चन। यदि आप चाहते हैं कि आप किसी दूसरे Form से क्वेश्चन वगैरह इंपोर्ट करें तो आप इस ऑप्शन का यूज करके कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन है ऐड टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन। यदि आप अपने Form में टाइटल और डिस्क्रिप्शन बार-बार देना चाहें तो ऐड टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन का यूज करके दे सकते हैं। ऐड इमेज, चौथा ऑप्शन है ऐड इमेज का, तो इसका यूज करके आप अपने Form में इमेज ऐड कर पाएंगे।
फिफ्थ ऑप्शन है ऐड वीडियो। इस ऑप्शन का यूज करके आप अपने Form में कोई भी यूट्यूब वीडियो अपलोड कर सकते हैं या फिर ऐड कर सकते हैं। और जो लास्ट ऑप्शन है वह है ऐड सेक्शन। इस ऑप्शन का यूज करके आप अपने Form में अलग-अलग सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं और अपना Form क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें एक ऑप्शन दिखेगा अनटाइटल्ड Form. सबसे पहले हमें इस पर क्लिक करना है और इस Form का एक टाइटल देना है कि हमें किस लिए बना रहा है या इसका एक नेम देना है। तो हम इसका नाम देते हैं फीडबैक Form. ओके, अब हम इसमें जैसे ही बाहर क्लिक करेंगे जो अनटाइटल्ड Form है इसका नेम भी फीडबैक Form हो जाएगा। तो चलिए हम बाहर क्लिक करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं यह हो गया है और यहाँ पे सभी चेंजेस सेव भी हो गए हैं। अब यदि आप चाहते हैं तो Form डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करके इस Form को डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हैं। तो हम करते हैं Form डिस्क्रिप्शन पर क्लिक और यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन दे देते हैं। यह एक फीडबैक Form है, यह इसका डिस्क्रिप्शन हो चुका है। इतना करने के बाद अब हमें यहाँ पे एक अनटाइटल्ड क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। हम इस क्वेश्चन बॉक्स पर क्लिक करेंगे जिससे कि यह पूरी तरह से ओपन होगा। अब यहाँ पे जो अनटाइटल्ड क्वेश्चन है यहाँ पे हम डिलीट करके और दूसरा क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं। इसके हम डिलीट करेंगे। यहाँ पे हम टाइप करेंगे फुल नेम, यानी कि जब भी कोई यूजर्स हमारा Form भरे तो वह सबसे पहले Form में अपना नेम टाइप करे। तो यहाँ पे जैसे आप देखेंगे कि हमने जैसे यहाँ पे फुल नेम टाइप किए, यहाँ पे ये शॉर्ट आंसर ऑटोमेटिक आ गया है। मतलब यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं कि हमें आंसर किस तरह से लेना है। तो आप यहाँ पे डाउन एरो पर क्लिक करके आप जो जैसा चाहे यहाँ पे ले सकते हैं। तो उसने ऑटोमेटिक डिटेक्ट किया है शॉर्ट आंसर, मतलब कि उसे नेम लिखना होगा यूजर्स को, या, या फिर आप चाहे तो यहाँ पे पैराग्राफ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम इसे शॉर्ट आंसर ही ले तो हम इसे शॉर्ट आंसर ही रहने देते हैं क्योंकि शॉर्ट आंसर अच्छा छोटा सा ही नाम लिखना है। उसके बाद हमें नीचे कुछ ऑप्शन मिलेंगे, यह होगा डुप्लीकेट का, डिलीट का और रिक्वायर्ड का। यदि डुप्लीकेट का ऑप्शन का यूज करेंगे तो यहाँ पे इसकी डुप्लीकेट बन जाएगी, तो हम अभी इसे डिलीट कर देते हैं। और यदि डिलीट का ऑप्शन का यूज करेंगे तो जो भी क्वेश्चन बॉक्स है उसे डिलीट कर पाएंगे। और यह जो रिक्वायर्ड है, रिक्वायर्ड का मतलब यदि आप जिस भी क्वेश्चन बॉक्स को रिक्वायर्ड करेंगे जब तक उस क्वेश्चन का आंसर यूजर नहीं देगा वह Form को सबमिट नहीं कर पाएगा। तो अभी हम इसको रहने देते हैं। यहाँ हो गया अपना फुल नेम। उसके बाद उसके बाद आती है बारी न्यू क्वेश्चन की, तो हम यहाँ पे टाइप करते हैं आप क्या करते हो। यह हमारा दूसरा क्वेश्चन होगा, आप क्या करते हो। ओके, अब हम चाहते हैं कि इसे किस तरह से आंसर लें यूजर से, तो हम यहाँ पे करेंगे डाउन एरो पर क्लिक और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे पैराग्राफ, ताकि यूजर डिटेल में लिख पाए कि वह क्या करता है। इतना करने के बाद अब हम फिर से एक क्वेश्चन बॉक्स ऐड करेंगे और यहाँ पे हम चाहते हैं कि वह सिलेक्ट कर पाए कुछ भी जो हम सिलेक्ट करवाना चाहते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे एक क्वेश्चन रखते हैं, आप कौन सी सिम यूज़ करते हैं, यह हमारा क्वेश्चन हो गया। अब हम इसे रखेंगे मल्टीपल चॉइस में। ओके, तो हम यहाँ पे डालेंगे जो फर्स्ट ऑप्शन है इस पे क्लिक करेंगे, इसे डिलीट करेंगे, यहाँ पे लिख देते हैं जियो। सेकंड ऑप्शन ऐड करेंगे, यहाँ पे सेकंड ऑप्शन को डिलीट करेंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे एयरटेल। फिर से ऐड ऑप्शन पे जाएंगे और इसे भी डिलीट करके यहाँ लिखेंगे आइडिया, फिर से और वोडाफोन। हम इतने ही यहाँ पे ऐड करेंगे और यहाँ पे हम बाहर क्लिक करेंगे जिससे कि यह ऐड हो चुका है। ओके, यहाँ तक हमने तीन क्वेश्चन अभी ऐड कर लिए हैं। उसके बाद अब हम नेक्स्ट ऑप्शन यूज करते हैं। हम इंपोर्ट क्वेश्चन का यूज नहीं करेंगे क्योंकि मेरे पास अभी कोई भी Form वगैरह नहीं है और मुझे कोई भी क्वेश्चन अपलोड नहीं करना है। तो हम चलते हैं title, add title and description की ओर। तो हम यहाँ पे करते हैं ऐड टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक अनटाइटल या फिर टाइटल बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें एक टाइटल देना है यूजर्स डिटेल्स। ओके, यह हमारा एक न्यू सेक्शन हो गया। अब यहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन लिख देंगे, यहाँ आप अपनी पर्सनल इन्फो शेयर करें। ओके, इतना करने के बाद हम फिर से क्वेश्चन ऐड करेंगे और क्वेश्चन टाइप करेंगे आप कहाँ से हैं। ओके, ये हो गया। अब यहाँ से हम डाउन एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ शॉर्ट आंसर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद न्यू क्वेश्चन ऐड करेंगे और यहाँ होगा add your email email ID. Okay, enter करेंगे तो यहाँ पे शॉर्ट आंसर हुआ इनेबल हो चुका है, ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर रहा है कि यहाँ पे ईमेल आईडी आएगी। ओके, तो उसके बाद इतना रहने के बाद अब हम चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन में, वह होगा हमारा ऐड इमेज का। तो हम यहाँ पे एक इमेज ऐड करते हैं। तो चलिए हम ऐड इमेज पर क्लिक करते हैं ताकि हम सभी ऑप्शन का यूज करना सीख जाएं। ओके, तो अब हम यहाँ पे ब्राउज पर क्लिक करेंगे और एक इमेज को अपलोड करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी इमेज ऐड हो चुकी है। अब आप यहाँ पे ये दो थ्री डॉट दिखाई दे रही है, इस पर क्लिक करें और आप यहाँ पे इसका सेंटर में सेंटर अलाइन पर क्लिक करेंगे तो वह इमेज सेंटर में आ जाएगी। और हम यहाँ पे इमेज टाइटल पर क्लिक करके इमेज का एक टाइटल सेट करते हैं, it's my work website logo, जो भी आप ऐड करना चाहें।
ओके, यदि आप चाहते हैं कि यह इमेज सबसे ऊपर आ जाए या फिर जो फीडबैक Form है या जो Form का टाइटल है उसके जस्ट नीचे आ जाए ताकि मेरा Form अच्छा दिखाई दे, तो आप इसे ऊपर भी मूव कर पाएंगे। वह कैसे? आपको यहाँ पे जो सिक्स डॉट दिखाई दे रही है इस पर अपना माउस कर्सर ले आना है और लेफ्ट क्लिक रखना है। क्लिक रखते हुए आपको कर्ज आपको माउस को ऊपर की तरफ स्वाइप करना है। तो आपको स्वाइप करते करते यह मूव होते जाएगा। तो आपको यहाँ पे जहाँ भी इसे आप रखना चाहें वहाँ पे छोड़ देना है, तो वह यहाँ पे आ जाएगी। ओके, आपको बाहर क्लिक करना है, स्क्रॉल करके नीचे जाना है। अब हमें फिर से यहाँ पे आ जाना है। अब दोस्तों हमने <coughs> ऐड क्वेश्चन बॉक्स का यूज कर लिए हैं और यहाँ से टाइटल भी वगैरह भी यहाँ पे जो टाइटल है उसे भी ऐड कर लिए हैं, इमेज भी ऐड कर लिए हैं। अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन होता है वीडियो का। तो अब हम यहाँ पे एक यूट्यूब वीडियो भी ऐड कर लेते हैं। तो हम वीडियो ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हम कोई भी यूट्यूब वीडियो ऐड करते हैं। तो चलिए मैं अपने चैनल का वीडियो ऐड करता हूँ। नेम टाइप करने के बाद एंटर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे मेरे जो यूट्यूब वीडियोस है वह आ चुके हैं। तो चलिए हम इसी फर्स्ट वीडियो को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे सिलेक्ट पर क्लिक करते हैं, जिससे कि हमारा Form में यूट्यूब वीडियो ऐड हो जाएगा। यदि आप वीडियो का नेम यहाँ पे सेट करना चाहें तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसे दे देता हूँ माय लेटेस्ट वीडियो। ओके, ये उसका नेम हो चुका है, टाइटल हो चुका है। यदि आप इसे चाहें तो सेंटर में ला सकते हैं यहाँ पे सेंटर अलाइन पर क्लिक करके। ओके, इतना करने के बाद अब हमारा नेक्स्ट ऑप्शन और लास्ट ऑप्शन होगा ऐड सेक्शन का। यदि आप इस Form में सेक्शन वगैरह बनाना चाहें तो आप ऐड सेक्शन का यूज करके बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले अभी हमें ऐड ईमेल आईडी हो गई, तो अभी दोस्तों इस ऑप्शन का यूज करना बता देता हूँ। दोस्तों यदि हम यहाँ पे ईमेल आईडी लेना चाहते हैं और हम यदि उसको रिक्वायर्ड कर देते हैं तो यूज़र जब तक यहाँ पे उसकी ईमेल आईडी नहीं डालेगा तो वह नहीं जाएगी। हम किसी को भी किसी भी आंसर को रिक्वायर्ड कर सकते हैं, यानी कि यूज़र जब तक उस क्वेश्चन का आंसर ना दे तब तक Form सबमिट ना हो पाए। तो हम इसे भी रिक्वायर्ड कर देते हैं। तो इसे रिक्वायर्ड करने के बाद हमने दो क्वेश्चन को रिक्वायर्ड कर दिए हैं यहाँ पे ईमेल आईडी को भी। उसके बाद हम यहाँ से सेक्शन ऐड करेंगे। लास्ट ऑप्शन हमारा है ऐड सेक्शन का। इसका यूज करके हम अपने Form में अलग-अलग सेक्शन क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे हम सेक्शन पर क्लिक करेंगे और एक न्यू सेक्शन क्रिएट करते हैं। तो आप देख सकते हैं सेक्शन टू ऐड हो चुका है। यहाँ से हमारा न्यू सेक्शन चालू होगा। तो हम सबसे पहले इस सेक्शन का नेम देंगे, तो वह होगा ऑप्शनल डिटेल्स।
मतलब कि यदि यूज़र यहाँ से देना आप कोई भी चीज़ दे सकते हैं, या मैं डेमो के लिए बता रहा हूँ तो मैं यहाँ पे दिया हूँ इसका नेम ऑप्शनल डिटेल, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन जो जो आप देना चाहें वो है दे पाएंगे, तो मैं दे देता हूँ। आप यदि यहाँ पूछी गई जानकारी देना चाहे तो दे सकते हैं, यदि ना देना चाहे तो ना दें। ओके, इतना करने के बाद अब हम यहाँ पे न्यू क्वेश्चन ऐड करते हैं, जल्दी जल्दी कर लेता हूँ। आप कब से वर्क कर रहे हैं? ओके, इसे हम लेंगे पैराग्राफ के रूप में। ओके, ताकि कोई भी यूज़र पैराग्राफ यहाँ पे लिख सके। उसके बाद होगा, हम इसे रिक्वायर्ड नहीं करेंगे, यह ऑप्शनल डिटेल है, वह देना चाहे तो दे सकता है। इस तरह से आपको थोड़ा समझ के यह करना होगा। तो हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ऐड करते हैं और वह होगा add your second email ID. Okay, enter करते हैं, वह शॉर्ट आंसर ऑटो डिटेक्ट हो चुका है। और आप चाहें तो और भी यहाँ पे क्वेश्चन बॉक्सेस ऐड कर सकते हैं। अब हमने लगभग सभी ऑप्शन का यूज कर लिए हैं और हमारा Form क्रिएट हो चुका है। अब हम यहाँ पे सबसे ऊपर आते हैं, यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलेगा थीम का या फिर कस्टमाइज थीम का। हम इस पर क्लिक करके कलर वगैरह यदि चेंज करना चाहें तो वह कर सकते हैं। तो हम करते हैं चेंज थीम पर क्लिक या फिर कस्टमाइज थीम पर क्लिक या फिर थीम बटन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे कलर सेट करते हैं। ओके, यहाँ से बैकग्राउंड वगैरह यदि आप चेंज करना चाहें, फॉन्ट वगैरह चेंज करना चाहें तो वह कर सकते हैं, मैं नहीं करूँगा। कलर सेट करने के बाद अब आपको कट आइकॉन पर क्लिक कर देना है, तो जिससे कि आपका जो Form कलर है वह चेंज हो जाएगा। इतना करने के बाद अब यहाँ पे हमें प्रीव्यू का बटन दिखाई देगा, यदि आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने बिल्कुल परफेक्ट बताए हैं। उसके बाद हम अभी इसका प्रीव्यू भी देखेंगे सबमिट करते टाइम। उस ओके, अब हम करते हैं इसे सेंड पर क्लिक। तो चलिए हम सेंड करते हैं। यदि आप इस Form को किसी को मेल करना चाहें ताकि वह भर के आपको रिटर्न कर सके, तो आप यहाँ पे मेल आईडी कर ऐड करके उसे सेंड कर सकते हैं। पर हमें चाहिए इस Form का लिंक, तो आपको लिंक बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो आपको यूआरएल दिखाई दे रहा है इस यूआरएल को आपको कॉपी कर लेना है। यूआरएल कॉपी हो चुका है और इसे आप शेयर कर सकते हैं। और जैसे ही ये कोई यूज़र इस यूआरएल को ओपन करेगा अपने ब्राउज़र में तो आपका Form ओपन हो जाएगा। यदि आप चाहें तो यदि आप चाहें कि आपको शॉर्ट यूआरएल मिल जाए तो आप यहाँ से शॉर्ट यूआरएल कर सकते हैं। ओके, अब हम यहाँ से न्यू टैब ओपन करते हैं। हमने क्योंकि यूआरएल कॉपी कर लिए हैं तो हम यहाँ पे उसे पेस्ट करते हैं और करते हैं एंटर पर क्लिक।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो फीडबैक Form है वह ओपन हो चुका है। यह हमारा फीडबैक Form है। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है, तो यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन में आने के बाद पर वो जाएगा नहीं, क्योंकि हमने दो ऑप्शन को इनेबल कर रखे हैं रिक्वायर्ड, मतलब कि जब तक इन दो ऑप्शन का आंसर नहीं दोगे आप नेक्स्ट ऑप्शन में नहीं जाओ जाओगे, यानी कि नेक्स्ट सेक्शन में नहीं जा पाओगे। तो हम इसे फिर से भरना शुरू करेंगे। हम इसको यहाँ से कट करके हम पूरे इसको यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ से हमारा जो Form है उसमें आ जाते हैं। अब यहाँ पे हमारी जो वेबसाइट का लोगो है वह दिखाई दे रहा है। अब हम यहाँ से सबसे पहले इसे भरना स्टार्ट करते हैं। अपना नेम देते हैं, Reetesh Chandrawanshi आ चुका है। आप क्या करते हैं, यहाँ पे हम देते हैं I am a vlogger. Okay, अब नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं। आप कौन सी सिम यूज करते हैं, मैं जियो यूज करता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट जाते हैं, यहाँ से आएगी यूजर्स डिटेल। अपनी डिटेल्स यहाँ पे देना चाहते हो हम दे सकते हैं। अब यहाँ तो यह रिक्वायर्ड है, मतलब देना ही होगा। आप कहाँ से हैं, मैं मध्य प्रदेश से हूँ। ओके, हमने रिक्वायर्ड जो है उसे एक रिक्वायर्ड दे दिए हैं, यानी कि एक आंसर दे दिए हैं, दो रिक्वायर्ड थे। और उसके बाद हम यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी ऐड कर सकते हैं, जो भी यहाँ पे ऐड करना चाहें। ओके, हमने जो रिक्वायर्ड ऑप्शन है उसका भी दे दिए हैं। दूसरा, यहाँ से यदि यूज़र्स वीडियो देखना चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं। ओके, अब हम करते हैं नेक्स्ट पर क्लिक, क्योंकि हमने सारे के सारे यहाँ पे ऑप्शन चूज़ कर लिए हैं या फिर जो रिक्वायर्ड है उसे भर दिए हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, जिससे कि हम हमारा जो दूसरा सेक्शन है उस पर चले जाएंगे। तो ओके, नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये फीडबैक Form का सेक्शन नंबर टू है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने जो सेक्शन नंबर टू का टाइटल दिए थे वो है था ऑप्शनल डिटेल, यानी कि यदि आप यहाँ पे अपनी जानकारी देना चाहें तो दें, वरना ना दें। दोस्तों यह डायरेक्ट सबमिट भी हो हो जाएगा यदि हम यहाँ पे अपनी जानकारी देंगे भी नहीं, क्योंकि इसको हमने रिक्वायर्ड नहीं किए थे। ओके, हम यहाँ पे इसे भी जल्दी से भर देते हैं। आप कब से वर्क कर रहे हैं, तो हम यहाँ नॉर्मल बहुत दिन हो गए, या हम यहाँ पे वह भी टाइप कर सकते हैं सन भी, मतलब 2015 से। ओके, इतना टाइप करने के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था ऐड योर ईमेल, नहीं add your second email ID. तो हम यहाँ पे अपनी कोई भी ईमेल आईडी यदि आप देना चाहें तो दे सकते हैं, मतलब है नहीं क्योंकि यह रिक्वायर्ड नहीं है, देना चाहें तो दे, नहीं तो नहीं, हम इसे छोड़ देते हैं और करते हैं सबमिट पर क्लिक, ताकि यह Form सबमिट हो जाए। सभी यूज़र इसी टाइप से करेंगे और उनको यूज करना होगा अपना गूगल अकाउंट सबमिट करने के लिए। पहले से मैं अपने ब्राउज़र में लॉगिन हूँ इसलिए यह डायरेक्ट सबमिट हो जाएगा। तो करते हैं हम सबमिट पर क्लिक।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं feedback form your response has been recorded, या फिर यहाँ हो सकता है your response has been send. तो ओके, यह सक्सेसफुली सेंड हो चुका है। अब हम इसे यहाँ से कट कर देते हैं न्यू टैब में। दोस्तों अब बारी होती कि हमारे Form में आए हुए आंसर या जो कोई हमारे Form को भर के सबमिट करेगा या रिस्पॉन्स जो भी हमारे Form में आ रहे हैं उन्हें कैसे देखें। अब आप यहाँ से आगे की स्टेप्स को फॉलो करें। सबसे पहले हमें फिर से कि google form को ओपन करना होगा। ओके, ओपन करते हैं Google forms. Google form website open होने के बाद अब आप यहाँ पे देख सकते हैं हमें वह Form दिखाई दे रहा है जो हमने अभी-अभी क्रिएट किए थे। अब हम इस पर क्लिक करेंगे तो यह Form ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से मैं आपको बताते चलता हूँ कि हमारा जो Form स्टोर होता है वह हमारे google ड्राइव में स्टोर होता है। हम चाहें तो इसे google ड्राइव से भी एक्सेस कर सकते हैं। google ड्राइव पे जाके जब हम इस Form के नेम पर क्लिक करेंगे तो वह डायरेक्ट इस टाइप से ओपन हो जाएगा। ओके, हम इसे पूरी तरह से लोड होने का थोड़ा सा वेट करेंगे ताकि यहाँ पे जो रिस्पॉन्स है वहाँ पे एक आ जाए, क्योंकि अभी सिर्फ एक ही रिस्पॉन्स आई है। देख सकते हैं आप यहाँ पे आ चुकी है। यदि यहाँ 10, 12, 25, 100 जितनी भी रिस्पॉन्सेज आएगी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितनी रिस्पॉन्सेज आई है। रिस्पॉन्स देखने के लिए अब आपको रिस्पॉन्सेज पर क्लिक करना है, जिससे कि आप सारे के सारे आंसर या फिर रिस्पॉन्सेज देख पाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक रिस्पॉन्स है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन ने क्या-क्या रिस्पॉन्स दिए हैं वह आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे रिस्पॉन्स को अलग-अलग टाइप से देख सकते हैं, इस तरह से या फिर या फिर इस तरह से। ओके दोस्तों, इस तरह से हम google form का यूज करके अपने लिए एक ब्यूटीफुल Form बना सकते हैं और अपनी Form की ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।